आज के Property India शो में खास फोकस NCR के Noida शहर पर। मंदी की मार से यहाँ भी बिल्डर परेशान रहे हैं, लेकिन अब तस्वीर बदलने की उम्मीद जगने लगी है। नई सरकार में रियल एस्टेट सेक्टर को फायदा मिलने की संभावना तो है ही, लेकिन Noida के प्रॉपर्टी मार्केट में इस उम्मीद के कई लोकल कारण भी हैं। इनमें से एक ये भी है कि दिल्ली मेट्रो का नेटवर्क आने वाले सालों में Noida में और बेहतर होने जा रहा है। बेहतर कनेक्टिविटी यानी डिमांड बढ़ाने में इसमें कुछ और मदद मिलेगी।
और इस पूरे मुद्दे पर ज़्यादा चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं दो खास मेहमान। मुदस्सर जैदी हैं, national director residential agency Knight Frank India के, और साथ ही हैं दीपक कपूर जो कि एमडी हैं, जो कि डायरेक्टर हैं गुलशन होम्स के। तो आप दोनों का स्टूडियो में स्वागत है। शुरुआत आपसे करते हैं दीपक, क्योंकि आपकी भी कुछ वहाँ पे डिलीवरी होने ही वाली है। तो जब मार्केट में नया सप्लाई आएगा तो कई लोग कहते हैं कि मार्केट में सप्लाई आएगा तो खरीदेगा कौन, लेकिन कई लोग कहते हैं कि सप्लाई आएगा, लोग पोजीशन मिलेंगे तो लोगों में बायर्स में सेंटिमेंट अच्छा होगा। आपको क्या लगता है?
देखिए, मुझे भी लगता है कि अब ये टाइम आ गया है जब Noida में आने वाले एक से दो साल के अंदर तकरीबन साठ से सत्तर हज़ारों हज़ार मकानों की डिलीवरी होने वाली है। ये बहुत ही पॉइंट मूवमेंट है because इससे जितना भी जो भी हमारा कस्टमर बेस है उसका जो विश्वास है वो और अटल होगा। और जब लोग अपने घरों में रहने के लिए शिफ्ट हो जाते हैं तो एक मार्केट में, एक उस एरिया में, पूरे बाज़ार में एक पॉजिटिव सी लहर घूमती है, जिसका फ़ायदा हर एक को होता है, आने वाले निवेशक को भी और जो वहाँ रह रहे हैं सारे लोग उनको भी। तो जितने भी कस्टमर बेस है वो बड़ा पॉइंट है इस चीज़ को लेके कि साल और दो साल के अंदर तकरीबन पचास हज़ार फैमिलियाँ उस Noida में, स्पेशली जिस एरिया में हम ऑपरेट करते हैं Noida एक्सप्रेसवे, उसके आसपास डिलीवरी होने वाली है। हमारे ही दो प्रोजेक्ट हैं, विवांते जो बिल्कुल Noida एक्सप्रेसवे में मौजूद है, इस साल हम एक फ़ेज़ की डिलीवरी देने के लिए तैयार खड़े हैं, और उसके अलावा एक हमारा दूसरा प्रोजेक्ट है होम्स वन टू वन, उसकी डिलीवरी डिलीवरी हमने शुरू कर दी है।
जी जी मुदस्सर, यहाँ पर अगर हम Noida के प्रॉपर्टी मार्केट की बात करें तो कहा जाता है इन्वेस्टर्स के साथ साथ ये प्राइमरीली एक एंड यूज मार्केट है और यहाँ जब पोजेशन का समय नज़दीक आ रहा है तो इसके अलावा और क्या फैक्टर्स आप देख रहे हैं जिसकी वजह से इस प्रॉपर्टी मार्केट में और हलचल बढ़ेगी?
देखिए, ओवरऑल <clears throat> किसी भी किसी भी मार्केट में अगर आप देखें तो मेजरली इकोनॉमिक कंडीशंस जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। Noida, आपने सही कहा कि एक एंड यूज़ मार्केट है, ज़्यादातर लोग यहाँ पर आ, रह के काम करने के उम्मीद से ख़रीद ख़रीदते हैं। आ, मेरे हिसाब से नई सरकार के आने के बाद ये उम्मीद है कि काफ़ी नए रिफॉर्म्स लाए जाएंगे और जिस वजह से इकोनॉमिक ग्रोथ जो है बढ़ेगा, जॉब क्रिएशन होगा और जिस वजह से काफ़ी आम जनता के पास और ज़्यादा बाइंग कैपेसिटी बढ़ेगी, जिस और जिसका बड़ा पार्ट जो है वो प्रॉपर्टी में ज़रूर आएगा। तो मेरे हिसाब से इमीडिएटली तो नहीं, बट मेरे तकरीबन छः महीने से साल भर के अंदर आ, मेरे हिसाब से यहाँ पर काफ़ी ट्रैक्शन बढ़ना चाहिए है। सेंटिमेंट्स ऑलरेडी बेहतर होना शुरू हो गए हैं और प्राइस इंक्रीजेस मेरे हिसाब से छः महीने के बाद देखना शुरू होंगे।
दीपक, 74 से 79 सेक्टर्स अगर मेनली इनकी बात करें तो यहाँ पे कह रहे हैं कि सप्लाई काफ़ी होगी, पोजेशन होंगे, तो आपसे ये जानना चाहती हूँ कि क्या इंफ्रास्ट्रक्चर इन इलाकों में ऐसा है अभी कि लोग जाकर के पोजेशन के बाद रह सके? हालांकि ये कुछ ऐसे सेक्टर्स के साथ लगे हुए हैं जहाँ पे बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी मौजूद है।
देखिए, Noida में सबसे बड़ी खासियत यही है कि इंफ्रास्ट्रक्चर Noida का बहुत स्ट्रॉन्ग है। अगर हम बात करें तो 74 से लेकर 79 की, जैसे आपने बोला, इन सेक्टर के आसपास भी ऑलरेडी वहाँ पे सेक्टर 50 में रिहाइश पिछले कई सालों से है और उसके आसपास complete infrastructure, school, colleges, hospital, markets, हर एक चीज़ इतनी ही कंफर्टेबल जोन में है कि किसी भी नए कस्टमर को वहाँ पे शिफ्ट होकर रहने में कोई भी दुविधा या प्रॉब्लम नहीं आने वाली है।
जी, लेकिन अगर हम मेट्रो कनेक्टिविटी की बात करें, जो एक मेजर फैक्टर माना जा रहा है Noida के रियल एस्टेट को बूस्ट अप करने में, सेक्टर 62 तक जो एक्सटेंड होना था सेक्टर 32 से, वो अभी तक हो नहीं पाया है। और जब हम ग्रेटर Noida तक या फिर यमुना एक्सप्रेसवे पर या फिर Noida एक्सटेंशन जिसे ग्रेटर Noida वेस्ट कहते हैं, वहाँ पर इस मेट्रो कनेक्टिविटी की बात करें तो ये ऐसा लगता है कि अभी काफ़ी समय लगेगा। तो क्या वाकई यहाँ का रियल एस्टेट सेक्टर मेट्रो पर इस हद तक निर्भर है?
नहीं, देखिए, इसमें अगर रियल एस्टेट सेक्टर की मेट्रो की निर्भरता की बात है तो निर्भर नहीं है, लेकिन मेट्रो कनेक्टिविटी से डेफिनेटली किसी भी क्षेत्र को एक बूस्ट मिलता है, चाहे वो रियल एस्टेट ही क्यों ना हो। रियल एस्टेट में एक रुझान मेट्रो से ये आ जाता है कि एक कस्टमर बेस को एक विश्वास हो जाता है कि अभी नहीं तो दो साल में, तीन साल में वो मेट्रो से किसी भी एरिया में, किसी भी क्षेत्र में जा सकते हैं, दूर दराज एरिया में भी वो पहुंच सकते हैं। तो definitely metro is a contributing factor, एक को कंट्रीब्यूट करता है किसी भी क्षेत्र की रियल एस्टेट की ग्रोथ को, बट सिर्फ यही फैक्टर नहीं है। Noida में इंफ्रास्ट्रक्चर और Noida में जितनी इंडस्ट्रीज़ हैं, जितने लोग काम करते हैं, उनको रिहायशी ज़रूरत है उनकी, और वो पूरा करने के लिए हम डेवलपर लोग वहाँ पे रिहायशी मकान बना रहे हैं। इसलिए Noida की बहुत अच्छी स्ट्रेंथ है कि यहाँ पे मेट्रो कनेक्टिविटी भी आने वाली है और आने वाले I think दो से तीन साल में मैं सोचता हूँ कि आप वहाँ पे नए क्षेत्र में मेट्रो कनेक्टिविटी भी पहुँच जाएगी।
मुदस्सर, आप इस Noida के ज़्यादातर मार्केट्स की कीमतों को अगर देखें तो उसको किस तरह से आंकते हैं? क्या ये कीमतें इस तरह की हैं कि लोगों के बजट में समा जाए, खासतौर पे वो लोग जो कि अब रहना चाहते हैं वहाँ पे, ये इन्वेस्टर्स वहाँ पे ज़रा कम ही जाते हैं, तो फिर ऐसे में क्या वो कीमतें आप मानते हैं कि अभी ठीक है या आगे जाके कम होने का या इजाफा होने का कोई ख़तरा है?
देखिए, अभी भी अगर आप NCR रीजन में देखें, जो दो सबसे बड़े इलाके हैं वो गुड़गांव है और Noida, ग्रेटर Noida का इलाका है। आ, इन दोनों के बीच में अभी भी Noida, ग्रेटर Noida जो है वो कहीं ज़्यादा अफोर्डेबल माना जाता है। अगर आप इन दोनों इलाकों में <clears throat> अगर Noida देखें ग्रेटर Noida के मुकाबले तो थोड़ा महंगा ज़रूर है, बट दिल्ली से नज़दीक होने की वजह से और ज़्यादा सेटल्ड होने की वजह से यहाँ प्राइसेस हैं। लेकिन अगर आप गुड़गांव से कंपेयर करें जहाँ एवरेज प्राइसेस आपके आज आज के दौर में नए सेक्टर्स में भी तकरीबन छः से सात हज़ार के नज़दीक हैं, यहाँ इस्टेब्लिश सेक्टर्स में आपको अराउंड साढ़े चार से सात हज़ार के बीच में, जैसे सेवेंटी फोर से सेवेंटी नाइन के बीच में अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको साढ़े चार से सात हज़ार के बीच में आपको आ, आ, मिल जाएगा। एक्सप्रेसवे है जो जिसकी कनेक्टिविटी बहुत बेहतरीन है दिल्ली से, वहाँ पर भी काफ़ी अच्छे प्राइसेस में आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएंगी। अगर अगर और अफोर्डेबिलिटी चाहिए है तो ग्रेटर Noida वेस्ट की तरफ आप जाएं, जहाँ पर तकरीबन सत्ताईस सौ से लेके चार हज़ार के बीच में आपको प्रोजेक्ट्स मिल जाएंगे। तो मेरे हिसाब से तो अफोर्डेबिलिटी के हिसाब से एक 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 एस्टैब्लिश्ड रीजन में जहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हों, जहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी बेहतर हो और बाकी you know Delhi से काफ़ी नज़दीक हो, मेरे हिसाब से तो अफोर्डेबिलिटी काफ़ी अच्छी है।
जी, जैसा आपने गुड़गांव का जिक्र किया मुदस्सर, अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर को कंपेयर करें तो कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम्स हैं, जैसे पानी की किल्लत है, रोड्स की प्रॉब्लम है, उस मायने में आप क्या Noida को बेहतर पाते हैं?
नहीं, नो डाउट Noida जो है वो काफ़ी बेहतर है इंफ्रास्ट्रक्चर के के, के मद्देनज़र। गुड़गांव जो है वो आ, कुछ रीज़न्स की वजह से बेहतर वहाँ पर प्राइस इंक्रीजेस देखी गई हैं। एयरपोर्ट से जो जो नज़दीकी है वहाँ की, जिस वजह से काफ़ी कॉर्पोरेट्स ने वहाँ पर जगह ली है, इस वजह से वहाँ पर और लोग रहते हैं, वहाँ काम करते हैं और वहाँ पर वहाँ के रियल एस्टेट इंडस्ट्री ने ज़्यादा इसको अट्रैक्ट बेसिकली कर पाए हैं। एयरपोर्ट से दूरी की वजह से थोड़ा बहुत यहाँ पर फ़र्क पड़ा है Noida पे, जिस वजह से कॉर्पोरेट्स नहीं आते हैं। लेकिन हैविंग सेड that, काफ़ी IT industries जो हैं जिनको बेहतर दामों पर जो जगह चाहिए होती है वो फिर भी Noida का प्रेफर करते हैं गुड़गांव के मुकाबले।
मुदस्सर, आखिर में आपसे जानना चाहेंगे, Noida जिस तरह से फैल रहा है, greater Noida west, Noida extension के नाम से जाना जाता है, यमुना एक्सप्रेसवे दूसरी तरफ है, तो क्या ये फैलाव Noida का इसकी वजह से भी ये आकर्षक डेस्टिनेशन बनता है निवेश के लिए, एंड यूज़ के लिए?
देखिए, अगर देखा जाए तो सिर्फ फैलाव ही नहीं बनता है रीज़न, क्योंकि जितना ज़्यादा फैलाव होगा उतना ज़्यादा सप्लाई आएगी, जिस वजह से हो सकता है कीमतें ना बढ़ें। लेकिन अगर सप्लाई आ रही है कंट्रोल्ड फैशन में और वहाँ पर आपको इकोनॉमिक बेसिकली फैक्टर्स वहाँ पर प्रिवेलेंट हैं और वहाँ पर नौकरियाँ वगैरह जो हैं अवेलेबल हो सकती हैं, तो मेरे हिसाब से कोई इशू नहीं बनता है।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुदस्सर आपका और दीपक आपका स्टूडियो में आने के लिए और Noida के प्रॉपर्टी मार्केट पर इतनी सारी बातचीत में हिस्सा लेने के लिए। Noida के प्रॉपर्टी बाजार में चाहे आप निवेश के लिए आना चाहते हो या एंड यूज़ के लिए, बाजार अच्छा है और जैसा कि नारा लग रहा है, acche din आने वाले हैं, प्रॉपर्टी मार्केट के भी acche din आने वाले हैं।